हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. आज हम बात करेंगे erosive gastritis की, acute gastritis की, chronic gastritis की और जो आंतों में होने वाली समस्या है, जो एंट्रल gastritis है, उसके बारे में बात करेंगे। आ, बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ने एक कंटिन्यूसली डिमांड की है कि हम gastritis के बारे में बात करें, इंटेस्टाइनल जो gastritis है, जो erosive antral gastritis है, उसके बारे में बात करें। तो आज हम इसको क्लियरली समझने की कोशिश करेंगे कि chronic gastritis क्या है, erosive gastritis क्या है और इंटेस्टाइन के अंदर जो प्रॉब्लम पैदा होती है वो है क्या आखिर, और क्यों ऐसा होता है और उसके पीछे क्या रीज़न है, आज हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। यदि अभी तक भी आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। आपकी तरफ से हमारे लिए ये एक मोटिवेशन है, एक ब्लेसिंग है। तो आज हम आ, समझने की कोशिश करते हैं कि gastritis के पीछे आखिर आ, क्या कॉजेज़ हैं, क्या रीज़न है। यदि आप क्लिनिकली इसको समझें तो आपकी बॉडी के अंदर, यानी जो आपका एच पाइलोरिक है, जो पेट के अंदर आपका जो बैक्टीरिया है एच पाइलोरिक, उसकी जो एक्टिविटीज़ है, एबनॉर्मल एक्टिविटीज़ के कारण आपको इंटेस्टाइन में या जो आपका गैस्ट्रिक म्यूकोसा है उसके अंदर इन्फ्लामेशन आ जाता है, उसको हम gastritis कहते हैं। अब gastritis में अलग अलग टाइप से हम डिफ़ाइन करते हैं। देखा होगा आपने कोई आ, कई बारी एंडोस्कोपी जब हम कराते हैं तो erosive antral gastritis कोई लिखाएगा, या gastritis या पेन gastritis या क्रॉनिक या acute gastritis. बट इसका एक ही मतलब होता है कि आपका जो जीआई लेयर है, जो जीआई म्यूकोसा है, उसके अंदर इन्फ्लामेशन आ गया है। और कई बार इन्फ्लामेशन के साथ साथ जीआई सेंसिटिवनेस देखी जाती है, ब्लीडिंग देखी जाती है, एक्यूट pain आता है और उससे आपका डाइजेशन में डिफ़िकल्टी होती है, आपको अच्छे से एम्प्टिंग नहीं होती है, अच्छे से डाइजेशन नहीं होता है, तो ये सब कुछ बना रहता है। इसके पीछे एक इंटरनल रीज़न है जो एच पाइलोरिक की एक्टिविटीज़ है। दूसरा, हमारी गट के अंदर काफ़ी बैक्टीरिया होते हैं, बैड एंड गुड बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया की जो अपनी एक्टिविटी है उसके एबनॉर्मल होने के कारण ये डेवलप हो सकता है। दूसरा, फिर आपको यदि कोई इन्फेक्शन हो जाए, इन्फेक्शन का कारण आपका फूड हो सकता है, एयर हो सकती है, आपका वाटर हो सकता है, या इन्फेक्शन का कॉज कुछ और भी हो सकता है। तो इन्फेक्शन के कारण भी ऐसा देखा जाता है। तो कंटिन्यूसली यदि ऐसा रहे और आप आ, का जो फूड है उसमें बहुत ज़्यादा कैफीन हो, या बहुत ज़्यादा आप स्मोक करते हो, या फिर बहुत ज़्यादा एसिडिक इन्वायरमेंट हो, या बहुत ज़्यादा आप एसिडिक फूड लें, बहुत ज़्यादा तला भुना, बहुत ज़्यादा फैट वाला खाना लें, तो फिर ये condition और भी ज़्यादा भयानक हो जाती है और भी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। तो symptoms और कॉज हमने इसके जान लिए। अब इसके बाद आ, समझते हैं कि क्या complications होती हैं। Erosive Gastritis या पेन gastritis या क्रॉनिक या acute gastritis के अंदर जनरली ये देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा पेट सेंसिटिव हो जाता है, भूख प्यास नहीं लगती है, ट्रिगर करता है, दर्द होता है, बेचैनी बनी रहती है, मतलब एक कंफर्ट नहीं महसूस होता है। और लगातार यदि ऐसा रहे तो फिर आपकी जीआई म्यूकोसा सेंसिटिव हो जाती है, उसमें अल्सरेशन हो सकता है, उसके अंदर ब्लीडिंग हो सकती है और जीआई जो म्यूकोसा है वो आपकी डैमेज हो सकती है। तो ये पॉसिबल complications देखे जाते हैं। यदि आपको पेन gastritis है या erosive ANTRAL GASTRITIS है तो फिर आपको एक एंटीबायोटिक के treatment की भी ज़रूरत पड़ेगी along with that your dietary modification. सबसे पहले आप डाइट में किसी भी तरह का एसिडिक फूड है आप इमीडिएटली उसको बंद कर दीजिए। चाय, coffee, Coca Cola, soda, caffeine, alcohol, smoking, tobacco, ये सब आपको इमीडिएटली हटा देना चाहिए। उसके बाद जो आपको प्रॉपर फूड लेना है वो सॉफ्ट डाइट लेनी है, जिसमें कि वेजिटेबल्स हों, फ्रूट्स हों, और जिसके अंदर आप खिचड़ी दलिया खा सकते हैं, पोहा खा सकते हैं, ओट मील खा सकते हैं। तो ये सब नॉर्मल आपको फूड लेना है। प्लस आप कर्ड या फिर योगर्ट यानी प्रोबायोटिक ऐड करें आपके खाने में, और हल्का हल्का खाना हर तीन घंटे पे खाएं, यानी सॉफ्ट मील लें हर तीन घंटे पे, हैवी फूड ना लें, ओवर ईटिंग ना करें और एक्सेसिव फूड ना खाएं, और मांस, मछली, अंडा, अल्कोहल ये सब आप इमीडिएटली बंद कर दें। अब दूसरा पार्ट आता है कि इसका लाइन ऑफ treatment क्या हो सकता है। फाइव टू सेवन डेज़ antibiotic का भी सपोर्ट आपको लेना पड़ेगा यदि आपको इन्फेक्शन है तो। यदि इन्फेक्शन नहीं है, खाली इन्फ्लामेशन है, तो फिर आपको एक एंटासिड दिया जा सकता है, और यदि एच पाइलोरिक पॉजिटिव है तो फिर आपको एच पाइलोरिक किट से ट्रीट करना होगा, and that treatment has to be the seven to fourteen days. एक एंटासिड रेगुलर लेना है आपको, उसके साथ इन्फेक्शन के लिए अकॉर्डिंग योर condition आपके जो फिजिशियन है आपकी कंडीशंस को देख के symptoms से भी डिसाइड कर सकते हैं, या फिर आपको एंडोस्कोपी करानी होगी, उससे भी समझ आएगा। यदि एच पाइलोरिक पॉजिटिव है तो फिर एच पाइलोरिक का treatment लेना होगा, यदि कोई और अंडरलाइन इन्फेक्शन है तो उसका treatment लेना होगा। लेकिन यदि ये आप treatment लेते हैं, डाइटरी मॉडिफिकेशन करते हैं और कुछ कुछ फूड आप रिस्ट्रिक्ट करते हैं जो कि मैंने मेंशन किया, तो आप इजीली टू टू फोर वीक्स में आप नॉर्मली रिकवर कर जाएंगे। अब एक दूसरा इशू आता है कि वो रिकरेंस बहुत जल्दी होता है, कुछ लोगों में बार बार वो होता है, बार बार होता है, तो कहीं ना कहीं आपका फूड आपको ट्रिगर कर रहा है, या फिर एच पाइलोरिक हो सकता है आपको परेशान कर रहा है, या कुछ और अंडरलाइन इन्फेक्शन बार बार आते हैं जो कि जीआई सेंसिटिवनेस के कारण डेवलप होते हैं, तो फिर उसको भी समझने की आवश्यकता होगी। Thank you very much and take care yourself.